आज पहली बार ऐसे हुआ कि मेरे घरवाले मेरे किरिकर देखना है मुझा अप्षालावागे अपना माम तर्फालावागा 31,000 रुपया जो सेकंड नी नाम है वो भी हाजित आफिक को नगत दे दिया गया अग्योर्द अप्ताली बाई अजया मोटर साइकर की चापी है इसको भी लाला जिब्रावागा ये भूरी कत्ताम है दोंको ये हमारे हाजित आफिक साफ टैकिन को एप्षाली नमस्कार अदाब मैं हूं अर्षद बिसरू और आप देख रहे हैं मेवात आज तक आए दोस्तों आपको लिए चलते हैं आज हर्याना परदेश के जिला मेवात की और दोस्तों जहां से एक बहुत बड़ी खबर परकाश में आ रही है मेवात की राजनीती में खलवली मच रही है पुराने नेताओं की किसमत डगमगा रही है इस बार जनता नए चेहरे की तलास कर रही है ऐसा ही नजारा कुछ प इस यादराम गर्ग सहब भटे वाले को आगामी 2024 के लिए चुनावी मैदान में पुनहाना शीट के लिए उतार दिया है इस यादराम गर्ग की खासियत क्या है चलिए वो आपको विस्तार से बता देते हैं जबान और इमान का बहुत पक्का है गरीबों का मददगार है नौजवानों की मदद करता है गरीब बेटियों को कनेदान करता है हिंदू मुस्लिम भाई चारे में बहुत ज़्यादा विस्वास रखता है वैक्ति की दो बड़ी बातें आपको बता रहा हूं पहली बात जब कोरोन काल चल रहा था और लोग जिन्दगी की भीक मांग रहे थे नपसा नपसी का आलम था ये एक मुस्लिम बहूल इलाका है यहां के मानी खेडा अलाफिया होस्पिटल में कुछ मशीनों की कमी आ रही थी उस वक्त दोस्तो इसी यादराम गर्ग सहब ने पांच लाक रुपे अपनी जेब से खर्च करके मशीने मंगवाई थी और दूसरी बात यह है दोस्तो कुछ महीने पहले जब नुहुश शहर के अंदर दो शमुदाओं के बीच तनातनी हुई कुछ बहारी लोगों ने यहां हुर्दंग मचाया और एक दंगे का माहौल बन गया लोग घरों में भी डर और खौप के साए में जी रहे थे चाहे बात हिंदू की हो या मुसल्मान की लेकिन दंगा बुरी चीज होती है उस वक्त भी दोस्तों चौक चौराय और नुकड़ों पार गाउं और शहर के बीच ये वैक्ती रेली निकाल रहा था रेली इस पर कार की थी दोस्तों ये हिंदू मुसलिम भाई चारेक की मिसाल दे रहा था और लोगों को अमन सांती का पाठ पड़ा रहा था बस इसलिए कर रहा था बस इसलिए आज पुनहना विधान सबा चेतर की जनता ने यादराम गर को विधायक बनाने की ठान ली है यादराम गर के साथ अब हजारों का काफला चलने लगा है तो आज साहा चोखा गाओं के अंदर एक किर्किट टूर्नमेंट हुआ इट मैच के दोरान सिर्कत की और वहां विनर टीम के लिए एक सपलेंडर पलस मोटर शेकल दी तो वहीं सैकंड टीम के लिए 31,000 रुपे नगत दे कर खिलाडियों का मनोबल बढ़ाया है इसी दोरान हजारों नौजवानों ने यादराम गर्ग का फूल मलावे ढोल नगाडों से जबर जस्त सुवागत किया और यादराम गर्ग जिंदाबाद के जम करके नारे लगाए इनकी लौप्रियता लगातार बढ़ रही है तो वहीं पुराने नेता इनकी लौप्रियता से घबरा रहे है आज की इस रिपोर्ट में बस इतना ही फिर लेकर हाजिर होंगे मिवात की राजनिती से जुड़ी कोई ताजा अपडेट तब तक के लिए आप मुझे दीजिये इजाज़त अशलाव अलेकूम अल्ला हाफिज ताजिया बढ़ी उप्रिगाने से कर गही है ताभी ये के जप्तान को दोनों टीमों के जप्तानों को लाला जी पकड़ी बांदरे इनका सम्मान करें जो ताजिया आप किसी तरीके का भी कोई बुरा मेसी लेकर नहीं जाएंगे जिस तरीके से खेल खिलुआयाएं बिल्कुल साफ नशाफ के साथ आपको टिमान दीजाएं अधिर आप अधिराज मेंटा हाथा मत होता है अधिराज मेंटा हाचामद ऐसा है जाज़ता है दोस्तों सबसे पहले हमारी खबर देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेवात आज तक चैनल को और शाथ में दबाईए बैल आइकल घंटे